ब्रेके बाद स्वागत है आप सब का मंगलवार किसके लिए मंगल होगा ये हम लगातार जानने के कोशिश कर रहे है रुजहानों के जरिये और बहुत जल्द ये नतीजे में भी कंवर्ट हो जाएंगे दंगल के सुल्तान हमारे साथ इस वक्त जुड़े वे है योगिश्वदत दादा बहुत-बहुत स्वागत है आपका जंताटी उपर साकित समन बात कर रहा हूं अगर आप तक आवाज पहुंच रही हो मेरी तो ये जानना चाहरा हूं कि अभी जो रुजहान है वो बीजेपी के पक्ष में नहीं है आपका पहला रियक्शन क्या दादा है नहीं है जुड़ दान और अभी बारा सीच पे आगे चल रहे हैं जे हुए दर कुछ और बड़ोत रही होगी इसमें पर यह है कि इतने अच्छे तरीके से बहुत दोड़ा इलड़ी थे वाजिनता पार्टी के कारिया प्रताओने काफी लोग तो कोचे भी मारे लिए कची बात यह है कि इस बार वोट पर सीच्छ दो बाजिनता पार्टी का बड़ा लगुद कारिश के पार गया है यह अमारे लिए च्छी बात है और वैसे साहिद सरकार से काफी पीछे हैं दादा आप भी चुनापरचार के लिए आये थे कैसा लग रहा था लोगों का रिस्पॉंस कैसा था बहुत अच्छा रिस्पॉंस था लोगों का पर एक जो मैं चीज़ती नहीं जो फिरी वाड़ा जो चलाया हुआ है कि फिरी बिली फिरी पाणी जी लोगों को उसकी नहीं बन पाते कि वहीं यह फिरी हमारे लिए अच्छा है या बुरा है जो कि अगर किसी इंसान को आप कोई विए उसमें आप है मैं सबी हैं अगर बैक्षे में सब कुछ मिलेगा तो उनकर से नहीं निकलेंगे निठलो वाड़ा काम होगा अगर किसी को बिजली फिरी पा करता हूं और उसी यह फिरी की चीजी देने के और शीक्षा में अच्छी बढ़ा अच्छी सभीता की यह खेल में और बहुत से हैं जहापे अमत्हा कर सकते हैं पर जाब फिरी की बात आती है तो वहां पे इंसान बविश्य के लिए शुशित नहीं है और यह आने वाले टा अधा रह गी डिली के मुद्ध पर कम आप आया आप लोग शालिय इस पुझे से दिली की जन्ता ने नका रहा है दिली का मुद्ध क्या ता दिली का मुद्ध पर दिर्व किलीनिक अच्छे हैं मुला खराब हैं किकी इसी में उत्ते बैठे मिलेंगे किसी में कच्छा मिलेंगे को घ्रिव सुकुल हैं तो उन्हों आच्छे बढ़ने दिखाने के लिए उन्हें अच्छी तरीके से पर्चार किया मादिन पार्टी ने और उनका एक हो अतामुलाख खान क्या नाम तो खुद बोलता था कि वही बारा परसेंट मुसलमान हम दिल्ली में सारी वोट आमाधी पार्टी को जानी साइगे यह यह आशी आशी चीज़े जो लोगों को एक बीजेपी की पे तो लगाया कि बीजेपी इस तरी के लेश लड़ती है और वो लड़ा तो आमाधी पार्टी ना वो अलेक्स है जाना एक चीज़ और क्या आपको लगता है कि शाहिन बाग का जो इशू रहा वो बीजेपी के लिए बैक फायर कर गया बीजेपी को शाहिद लगा तक कि शाहिन बाग के इशू से फाइदा जो हिंदू बोटर से वो आएंगे देखिये आप पता यह सायन बाग में वो किस ने बैठाए थे बीजेपी के तकरीव नेता उनके इसाथ गये हैं वहासे देश तोड़ने बात्ते होती है यह उनके मतलब सपोर्ट करते हैं और बात्ते पार्टी का सबसे पहले देस है दे ईसके लिए पैसले लिए भी हो लेने पड़ेंगे, अब इस यह कानून जो बनाया था, कागज देख किस करा इंदौस्तान यह तो विदेशी है दिन जो अपने तीन देशों के जो आप शंख्राने उसमें इंदू भी हैं शिक्ष भी हैं एक रिश्चिन भी है यह जो चैधरम हैं जैन हैं बहुत हैं पार्शी हैं उनके लिए वाई उनके ना खिताम देंगे और य वह याशे आप शर्दिर्दी माम हैं जिसको कोई इंसान नहीं जानता था तो देश तोड़नी बात करता है उसको पुरा देश जानता था अधूर दो सभी जानते हैं उमर खालिद है इनका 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 किया क्या है पर देश के विरुदिने पायन बाजी की है और आमामे आद इसको इसको कांग्रेस आमादी पार्टी उसको उठाने आकांपन के ऊपत देश इतक लिये कौन से बात किये है उसमें जानता राममंदिर अधिर जो आज तक एक वोटो के लिए कांगरेस पार्टी खेलती आई है वाँ बात ता पार्टी ने इसकोश की एक रस्टा बना आ कि यहां पर वहां पर राज कर रही है वहां पर सीम का चेहरा किसी तरीके से सामने रखे लेकिन क्या आपको नहीं लगा कि दिल्ली में अगर सीम के चेहरे के साथ उतरते तो थोड़ा सा और इंपक्ट पड़ सकता था कि पिसली बार सीम के चेहरे के साथ लोगते थी और अरविंद केजिवाल से तो और अरभी बैटर है वो तीन शीटा ही बाजदना पार्टी तो उन्हें बतारे क्या सोचता है बोट दिया था अब और आप यूपी में देखिये बीना चेहरे के लड़ी थी बाजदना पार्ट योगी जी को तो बाद में उख्मति बना है इसे यह चीज़े माइन नहीं रखते बचिया है कि जो लोगों को अच्छी तरह पाए जो हमारी बाते थे वारे दो बुद्धे थे और लोग वो फरक नहीं देख पाए कि आने वाले टाइम के लिए लंबे टाइम के लिए क्या आपको नहीं लगों तक आपको जिस तरीके से पहुंचना चाहिए था जिस तरीके से लोगों तक बात पहुंचानी चाहिए थी भारतियन्तर पार्टी को उसमें थोड़ा सा आप लोग फेल हो गए नाकाम हो गए वहां पे अब देखिया हर्थ सभी तक बात पहुंचा यह पार्टी साफिनीती है साफ है सोच है कि हमारा यह काम हमारी यह सोच है हमें धिली को इंदुस्तान को इस तरीके से आगे ले जाना चाहते हैं पर वह जो पिरिवारी बात है जो लोगों को वह उसको कैसे जहन से निकले कि ब भी पन दो सकती है उशके बाद हम क्या करेंगे हम किस करने के भी रहेंगे जाता क्या आपको लगता है कि आप ओलंपिक मेडलिस्ट है कुछती में भी हम लोग देखते हैं कि आखर तक मकारवे में दोनों ही पहलवान रहते हैं क्या यहाँ पर आकरी का जो मूव था वह आम पार्टी नि यह फ्री वाला दाओं चला इसमें भाते अंता पार्टी कोई जवाब नहीं ते पासाइब का अब इस आम आद्य पार्टी ने फिरी बिजली दे दी फिरी पाणि दे दिया एक लोगों को निठला पढ़ाने काम किया है फिरी राशिन मिलता है दो रुपे किलो तीन रुपे किलो अब उनको यह वह अदिर होते हैं कि हमारे बच्छों को भी मिलेगा उनके बच्छों में कि वह आग कहां से लगे कुछ करने की कुछ करने के लिए निकलेंगे कैसे वह वह इतना करेंगी जिसली फीर पाने फिरी रासंदोल के पिलो मिल रहा है काम सब्सक्राइब ऑज देश आगे इस दीज से अप अमरीका देखिए? लिए किसी भी डेश को उठा लिए आप इसे वह तो चीजह है वहां पे उन देशों में शिख्षा पर अच्छा काम किया है खेल में अच्छा काम किया है रोजगार श्रीक पूस्ट की तरफ शिख्षा के लिए 10 अधिया वह बैनल लगवा दिया कि और अब तो चार लाग कमरा बनता हूं आपट चोभीस लाग का इकमा दिखा बाए इसने आमादी पार्टी ने क्या मतलबा है. अगर जब लोग यह चीजे समझने लग जाएंगे तो समझे अपने आप तूर हो जाएंगे शारी. लेकिन द्यादा एक चीज़ और बहुत सारे लोग आपसे सवाल भी करना चाहते हैं लेकिन मैं अपने सवाल पहले खात्म कर लूँ. मेरा सवाल ये है कि सरकारी स्कूलों का जिकर आपने किया रहा लेकिन ये कहा जाता है और कई बार इस तरह के तस्वीरे भी आई सामने कि वाकई दिल्ली की जो सरकारी स्कूले हैं उनका एक कायकल्प किया मनिश सोधिया ने आमाधी पार्टी की सरकार ने इसके साथ सानम ने भी देखा कि सरकारी स्कूलों के जो रिजल्स आए वो प्राविट स्कूल से बहतर आने लगे तो आपको नहीं लगदा कि वाकई एजूकेशन परकान दिल्ली में पहले भी कुछ ऐसे स्कूल थे तो बहुत अथे थे मैं भी रोडो केसल में हैं और काफी कई स्कूल हैं दिल् करते हैं अब is बहुत आलता हैं और कि अंब कर दो देखक्री आपकर करते हैं अगरा यह दिल्ली में और दिखा दी अच्छे उन इनकों क्या पूचा दिया हैं अगर आप दिल्ली में सक वे शुद्ध निकालोगे तो किसी स्कूल में दो में अच्छे बना हैं वोली कि यह इसे ठीक तो चुपता है और फिर आ पे तुर्स स्कूल पना दियो उसके बाद जो प्रैंसिपल की बात आती है कि इतने स्कूल में दो प्रैंसिपल ही नहीं है उनका दवाप कोनदेगा दादा आपको आप तोPlus경 से दूल के दिग मत दाता हूं तक इंदाना को पहुंचा पात उसके बाद नतीजह हो सकता गॉ eş अपोच और सॉतर और बाघना किसी को फिरी घृड़ी फिरी पादि मिलता है तो उनसे ही देखेगा उसको बेखस Спhos шाँ और कि मेरा एक पैसा नहीं लगता करशे में फिरी बिजली मिलती है फिरी पानी मिलता है तो आपको लगता है यह कार्ड आम आदनी पार्टी ने खेला इस कार्ड ने भारते नता पार्टी का गेम खराब कर दिया लोग निचन ले होंगे लोग कुछ करेंगे नी काम करने के लिए निकलेगा अगर आपकी बिना गर बैठे आपको सब कुसी मिलता दो आप काम पे लिए क्यो निकलोगे कुछ कमाना पड़ेगा आगे निकलना पड़ेगा, को पेट बड़ेगा भीण खरी भिडूना मेर को करना होती है Singapore, भीडीन मेर भीड ले डिलिलोछ नम्हाट रिव्णे उसकあと कुछ को ने पनाओ में आगे में रहे हैं कि फिरी जामी ले जाता है तो वहां पर तरक्य रोकती है और यह पर दिली में जाइए नहीं जाइए लेकिन बीजेपी के मैनिफेस्टों में नजर नहीं आया लूप यह बीजेपी के मैनिफेस्टों में नजर नहीं आया क्योंकि उन्होंने कहता कि जो यह फ्री की सेवा आं अब आफिक दे रही है इसको भारती जन्ता शिण नहीं नहीं वाली है स्कों वरत बारती जंता पार्टी ने यह चीज़े बोली थी कि वही अम यह बोली थी कि आप अगर दोगे तो आप किसका पैसा लोगे वह पुब्लिक पैसा है कि आम आदमी उसमें तो है वो मरता उसमा वो पिष्टा उसमें उसमें आप भी पिषेंगे योगेश्वर नमस्कार मैं चरंजी सिंग हो सीनियर जनलिस्ट और प्लिटिकल एनलसिस सबसे पहले मैं आपका सम्मान करता हूं आपने देश को मैडल जिताएं और मैं इतना जानता सब्सक्राइब करते हैं तो योगेश्वर दजी आपने फ्री की बात करी जैसे आप कह रहे हैं आम लोगों को सभी को फ्री कुछ नहीं मिल रहा है दो सो यूनिट तक बिजली फ्री है तो और जो लोग है ना सबको पैसे देने पड़ते हैं दिल्ली में हर चीज का पैसा द सब्सक्राइब करें देना पड़ता है यहां पर बात खाली फ्री की नहीं है यहां पर बात विकास की लेके चल जाया हूं जैसे उन्होंने बसों में इस तरियों को सम्मान दिया यहां पर कैमरे चाहिए उन्होंने लगाए सब जगा इसकी वज़ा से कितने के मिलेगा पंद्रा लाख है कांडेड़ लाख आप वह देखिये ना परसंटेज के आप 50 परसंट भी नहीं दस परसंट भी लगे दो तीज देखिए ना पर लगाए कितने हैं एक सवाल का पांच लाख लगा दो एक लाख लेड़ लगा रहते हैं और विकास की बात कहां पर आगई ह अगर आपकी 200 से उपर आगे तो फिर आप कितना दोगे पूरा दोगे आप चले एक लास्ट सवाल उसमें पूरी सभी के लिए प्रापर काम रहा है कि क्या इस परिनाम ने एक सिलेबस भारतियनता पार्टी के लिए फिर से तयार कर दिया ताकि आप अगले पांस सान तक उ उस सिलेबस को रीड कर पाएगी ठिक धंक से तयारी कर पाएगी देखियो यह जो मैं आगे पांस साल है पर अगर आप मोदी जी का तेहरा देखोगे तो आज भी वहीं पे है उनकी लोग में बढ़ोतरी हुई है कुसार दिली में वोट शेर देखोगे तो 32-33 से वो आज 14 सबसे बहुत ज्यादा मतों से पीछे सर्वय हुआ भी था वागे मिलेंगे जहां पर जहां पर यह ऐसी चीज़ा आगी और मेरे तो मानना कि सरकार कोई कुछ नहीं बोल सकती कोई कि कोई पार्टी ऐसे इसमें नहीं बोल सकती इसमें सुप्रीम कोर्ट को यह वागे बढ़ पर बन लोगों को देना बंद करो उनको ओठ विताई तो जीश्य देश का अच्छा विकास हो चलिये योगेश्व बहुत बहुत शुक्रिया आपका आप हमने बहुत निकाना मारुसाज बहुत बहुत शुक्रिया आपका